हेलो गाइस मैं हूं सार्थक कपूर, ये है A to Z marketing series और आज का हमारा टॉपिक है टेक्निकल marketing. इस सुनने में वर्ड बहुत एकदम साईफाई लग रहा है ना, इस वीडियो को पूरा देखो, आपको समझ में आ जाएगा कि टेक्निकल marketing क्या होती है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. अगर हम adobe जैसी कंपनी की बात करके चलें तो उन्होंने क्रिएटिव इंडस्ट्री के अंदर अपने बहुत सारे प्रोडक्ट्स लॉन्च कर चुके हैं। फोटो एडिटिंग के लिए फोटोशॉप है, लाइटरूम है, वीडियो एडिटिंग के लिए आफ्टर इफेक्ट्स, premiere pro जैसे सॉफ्टवेयर्स है, ऑडियो एडिटिंग के लिए उनके अलग सॉफ्टवेयर्स है। बट adobe की जो मार्केटर्स हैं उन्होंने सोचा यार हम ये सारे सॉफ्टवेयर्स तो बना रहे हैं, बहुत लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं उनको हमारा ट्रायल चाहिए, सेवन डे का हमारा ट्रायल लेते हैं, बट उन लोगों को बहुत बार ऐसा होता है हमारा प्रोडक्ट यूज़ करने में डिफिकल्ट लग रहा होता है और इस डिफिकल्टी की वजह से वो हमारा प्रोडक्ट बाय नहीं करते। अब मार्केटर्स ने कहा यार यहाँ पे तो हम अपने पैसे लूज़ कर रहे हैं, कुछ तो हमें करना होगा कि यार हम उन लोगों को कन्विंस कर सके हमारा प्रोडक्ट बाय करने के लिए। तो adobe वालों ने इसके लिए क्या किया, अपनी अलग अलग वीडियोस बनाने लग गए ये शो करते हुए कि भाई ये जो प्रोडक्ट है, ये जो हमारा सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, इस सॉफ्टवेयर को आप यूज़ कैसे कर सकते हो। जैसे अगर कभी आपने premiere pro यूज़ किया हो तो वहाँ पे एक टैब आता है लर्निंग टैब, जहाँ पे adobe की हमें वीडियोस मिलती हैं कि जो अलग अलग टूल्स दिए गए हैं हमें premiere pro के अंदर, आप उसको यूज़ कैसे कर सकते हो। या कभी आपने फोटोशॉप यूज़ किया है तो अगर आप किसी भी टूल के पास जाओगे एंड टू थ्री सेकेंड्स तक अपना कर्सर वहाँ पे रखोगे तो वहाँ पे एक छोटी सी क्लिप आ जाती है कि ये टूल को यूज़ करने से क्या होता है। जब उन्होंने ये स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट करी, उन्होंने देखा यार बहुत लोग हैं जिनको पहले हमारा प्रोडक्ट यूज़ करना नहीं आ रहा था, जो ट्रायल पीरियड में हमारे प्रोडक्ट को लीव करके जा रहे थे, अब वो लोग भी हमारा प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं, उनको भी समझ में आ रहा है कि ये चीज़ यूज़ कैसे करते हैं और बाद में जाके वो लोग हमारा प्रोडक्ट खरीद भी रहे। तो जो हमने एग्जाम्पल देखा, ये एग्जाम्पल था टेक्निकल marketing का। टेक्निकल marketing के बेसिकली टू पार्ट्स होते हैं। फर्स्ट पार्ट होता है अपना जो भी प्रोडक्ट है उसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस बताना। जो हमारा सेकंड पार्ट होता है वो होता है टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट कर देना अपने प्रोडक्ट के अंदर। और अगर ऐसा है कि हमको टेक्निकल प्रोडक्ट बना रहे हैं जिसको यूज़ करना बहुत मुश्किल है, तो लोगों के लिए बहुत ईजी ऐसी गाइड्स बनाना, लोग उसको देखें उनको एकदम समझ में आ जाए भाई अच्छा ये प्रोडक्ट ऐसा काम करता है, इसको ऐसे यूज़ करते हैं। जैसे अभी हमने adobe का एग्जाम्पल लिया तो adobe वालों ने जो अपनी गाइड बना दी, लोगों के लिए बहुत ईजी हो गया उनके प्रोडक्ट को समझना, और बाद में उनका जो चर्न रेट था वो कम हो गया। चर्न रेट का मतलब कितने लोग उनका प्रोडक्ट छोड़ के जा रहे थे, वो रेट उनका कम हो गया, क्योंकि भाई आपने पूरा सिखा दिया ना इसको यूज़ कैसे करना है। अब किसी बंदे को ऐसे महंगे महंगे कोर्सेज लेने की जरूरत नहीं है, adobe के अंदर भी बेसिक सारे उनके टूल सीख सकते हैं कि आपको उसको यूज़ कैसे करना है। हाँ, एडवांस करना है तो वो उसके अलग अलग कोर्सेज भी आते हैं, बट adobe वालों के इस एक्ट से जो उनका बेसिक फर्स्ट क्राइटेरिया था वो खत्म हो गया और वो ईजिली प्रोडक्ट उनका स्टार्ट कर पाए थे यूज़ करना। अब इसका जो हमारा सेकेंड पार्ट आता है वो आता है अपने प्रोडक्ट की स्पेसिफिकेशंस बताना। लेट्स सपोज आप कोई हेडफोन लेने जा रहे हो, अब भाई कोई ऐसा बंदा है जिसको टेक्निकल नॉलेज है कि ड्राइवर साइज कितना होना चाहिए, हेडफोन की क्या क्या स्पेसिफिकेशंस है, कितना हमारा डेसिबल लेवल होना चाहिए, उसको सब पता है हेडफोन के बारे में। तो वो जा रहा है कोई हेडफोन लेने, उसको एक फर्स्ट प्रोडक्ट मिलता है, बड़ा सुंदर सा, बड़े क्लासी सी पैकेजिंग हुई हुई है, वो उस पूरे पैकेट के ऊपर ना उस हेडफोन की स्पेसिफिकेशन लिखी, इसका ड्राइवर साइज़ कितना है, इसमें नॉइज़ रिडक्शन का फीचर है कि नहीं, कुछ भी ऐसे स्पेसिफिकेशन नहीं लिखी। वहीं दूसरा प्रोडक्ट है, बहुत बढ़िया पैकेजिंग तो नहीं हुई बट हाँ नॉर्मल पैकेजिंग हुई हुई है, बट उसके साथ साथ फीचर्स लिखे गए हैं कि भाई इस हेडफोन्स के ये फीचर है, ऐसे ड्राइवर साइज़ है, ऐसे ये है, ऐसे ये है, ऐसे ये है। बंदा कहेगा भाई मेरे को पूरी टेक्निकल नॉलेज है, मेरे को दिख रहा है कि यार जो मेरे को चीज़ चाहिए वो इस हेडफोन के अंदर मेरे को मिल सकती है। तो कहेगा भाई मैं तो यही हेडफोन लूँगा, मेरे को क्या करना है वो हेडफोन लेके जिसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी हुई है, बाद में पता चले उसका ड्राइवर बहुत छोटा हो और मेरे को बाद में वो प्रॉब्लम दे, इससे अच्छा तो मेरे को ये लग रहा है, मेरे को पूरा पता है कि ये कैसा है और बाद में कैसे चलेगा। आपके प्रोडक्ट के जो भी टेक्निकल फीचर्स हैं आप उनको अपने प्रोडक्ट के ऊपर ही मेंशन करो या अपनी वेबसाइट के ऊपर मेंशन करो, जिससे कोई ऐसा बंदा है जिसके पास टेक्निकल नॉलेज है उन सारी चीज़ों को पढ़ने की, वो बहुत ईजीली समझ पाए कि यार वो अपना काम आपके प्रोडक्ट के अंदर कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। आपने सपोज अपने प्रोडक्ट के ऊपर लिख दिया लाउडेस्ट हेडफोन्स, पर नीचे ये नहीं बताया यार उसके स्पेसिफिकेशंस क्या है, बंदा कहेगा यार ये तो ऐवें ही क्लेम डाला हुआ है इन्होंने। चाहे आप एक्चुअली आपके हेडफोन्स की क्वालिटी सबसे बढ़िया हो, बट फिर भी बंदा यकीन नहीं कर पाएगा। बट जब आप उसको स्पेसिफिकेशंस देखते हो उसको एकदम डबल ट्रस्ट हो जाएगा कि हाँ यार आप जो बोल रहे हो वो एकदम सही है। अब टेक्निकल marketing से रिलेटेड मैं आपको एक छोटा सा और फैक्ट बनाना चाहता हूँ। जैसे 2009 के अंदर एक प्लेटफॉर्म आया रूबी ऑन रेल्स, उसका उन्होंने एक नया वर्जन लॉन्च किया 1.9 वर्जन, जो रूबी coding लैंग्वेज है उसके लिए एक ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म था। कंपनी ने लॉन्च कर दिया वर्जन 1.9, बट जो उसकी यूजर्स थे उन्होंने कहा नहीं यार ये जो वर्जन 1.9 आया है ना ये इतना अच्छा नहीं है, हम तो वर्जन 1.8 से अभी सेटिस्फाइड है, हम डायरेक्टली जंप करेंगे 2.0 पे, हमें नहीं जाना 1.9 पे। चाहे 1.9 के अंदर बहुत नए नए फीचर्स हैं बट हमें ना ये अच्छा नहीं लग रहा है, इसमें कुछ मिसिंग लग रहा है। कहोगे भाई ये वर्जन मिसिंग लग रहा है, क्या हो रहा है यहाँ पे? एक्चुअली क्या होता है, जो हमारे नंबर्स हैं, हमारी जो नेमिंग है वो भी बहुत इफेक्ट करते हैं भाई बंदे को हमारा प्रोडक्ट कैसा लगने वाला है। यहाँ पे लोगों को लग रहा था कि यार ये जो 1.8 से 1.9 में आए हैं ना, ये कुछ ऑड नंबर सा लग रहा है, ये चीज़ थोड़ी ऑड लग रही है, हमें लग रहा है कि इसमें ना कुछ गड़बड़ हो सकती है। अगर यही कंपनी 1.9 की जगह 2.0 करती तो मे बी लोगों को ज़्यादा बढ़िया लगता, उनको लगता कि हाँ एक्चुअली कुछ अपग्रेड हुआ है। अब ऐसी मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, क्या यही तो रीज़न नहीं है कि विंडोज़ 8 के बाद डायरेक्टली विंडोज़ 10 आई, आईफोन 8 के बाद डायरेक्टली आईफोन एक्स आया, उन्होंने आईफोन 9 को भूल ही गए। ये 9 नंबर लोगों को कुछ और लगता है या कुछ और रीज़न है? क्या रीज़न है कि यार बार बार कंपनीज उसको छोड़ देती हैं और आगे स्किप कर देती है? मेरे को कमेंट्स में बताना कि आपको क्या रीज़न लगता है। मेरे को तो यहाँ पे लगा कि मे बी नेमिंग का इफेक्ट हो सकता है, इसलिए कंपनीज को लगता है कि यार हमें 9 नंबर के साथ नहीं जाना चाहिए, वो थोड़ा इनकम्प्लीट सा लगता है। क्योंकि अगर आप 10 को देखो, 10 लगता है कि यार एक होल नंबर है, एक इवन नंबर है, एकदम कंप्लीटेड है, ये एकदम बढ़िया सी चीज़ है। 9 कभी कभार लोगों को लगता है यार कुछ मिसिंग सा है, हम एक और रुक जाते हैं, वो बहुत बढ़िया होगा। तो गाइज आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot.